जय श्री कृष्णा, स्वागत है आपका सारथि त्रिशला के साथ। दिवाली स्पेशल चल रहा है और मैं आपके astrologer होने के नाते आपको ये बता रही हूँ कि क्या-क्या दिवाली के अंदर हम और ज़्यादा प्रभावी कर सकते हैं, जिससे इस बार महालक्ष्मी जी का हम पर आशीर्वाद ज़रूर बरस जाए। एक बात बताइए, कुंडली के अंदर धन भाव जो होता है वो दूसरा होता है, पंचम जो होता है वो उसको संचय रखने का कार्य कराता है, उससे लाभ दिलवाने का कार्य इलेवेंथ हाउस करवाता है और बेवजह उसको बाहर निकालने का कार्य हमारा बारहवां घर करता है। अगर मैं इस गणित को दूसरे तरीके से आपको सुनाऊं तो हमारी कुंडली में हमें जो भी धन प्रदान करने वाले ग्रह होते हैं वो तब तब हमें नुकसान देते हैं जब जब राहु या केतु उन्हें परेशान कर देते हैं या उन्हें पीड़ित कर देते हैं। राहु केतु हमेशा अनवांटेड एक्सपेंसेस खड़े करते हैं, बेवजह के खर्चे जिनका कोई मतलब नहीं है, जो हमारे किसी काम दोबारा आएंगे ही नहीं, जिनसे हमें कभी लाभ मिलेगा ही नहीं। जैसे कि अगर मैं सौ रुपये अगर इन्वेस्ट करती हूँ आज की डेट में किसी भी प्रॉपर्टी के अंदर और पता चला कि राहु दशा में आ गए, अंतर्दशा में आ गए, प्रति अंतर्दशा में आ गए, या राहु गोचर के अंदर मेरे दूसरे, पांचवें, ग्यारहवें या बारहवें घर के ऊपर अपनी नज़र, अपनी दृष्टि डालकर बैठ गए हैं, तो ये क्या कार्य कर देते हैं? ये कार्य ये कर देते हैं कि उस प्रॉपर्टी में से हमें लाभ कभी नहीं होगा, उस प्रॉपर्टी में हमारा पैसा अटका रह जाएगा। एक लंबे समय तक उस प्रॉपर्टी के उस पैसे को पाने के लिए हमें और पैसा खर्च करना पड़ जाएगा। अगर हम ये देखें कि हमें शनि धन दिला रहा है और शनि के ऊपर अगर किसी तरीके से राहु की दृष्टि आ गई, गोचर की दृष्टि हो चाहे आपके जन्म के राहु की दृष्टि हो, अगर दृष्टि आ गई तो ये क्या करेगा? आपका पैसा बेवजह बीमारियों पे खर्च करा देगा। बेवजह की बीमारियां घर में इस तरह की आ जाएंगी जिनमें आपको पैसा लगाना पड़ जाएगा। और बुद्धि का हास कैसे हो जाता है कि हम उससे पहले ना हमारे पास इंश्योरेंस होता है, ना हम इतना ज़्यादा गहराई में जाकर सोचते हैं कि हमें इतना बड़ा नुकसान होने वाला है, तो हमारे पास जो हमने संचित करा हुआ पैसा होता है वो हमें निकालना पड़ जाता है। इसी तरह अगर मंगल हमें धन दिलाने का कार्य कर रहा है या लाभ दिलाने का कार्य कर रहा है और उस पर राहु किसी तरीके से अपना प्रभाव दे देता है, कुप्रभाव दे देता है, प्रभाव नहीं कुप्रभाव दे देता है, तो क्या होता है, हम थाना, कचहरी, कोर्ट या किसी एक्सीडेंट के कारण या किसी व्यक्ति से लड़ाई झगड़े के कारण हमें धन खर्च करना पड़ जाता है। हम जितना पैसा इकट्ठा करते हैं वो एक बारी में इन सब चीज़ों में हमारा स्वाहा हो जाता है और उसका हमको नुकसान भुगतना पड़ जाता है। तो राहु का हमारे जीवन के अंदर बहुत ज़बरदस्त रोल होता है। राहु से लोग डरते हैं और मैं ये कहती हूँ कि राहु तो स्वयं ही डर है, स्वयं ही भ्रम और भय का कारण ही राहु है। तो इस महादीपावली पर हम इस डर के ऊपर अपनी विजय पाते हैं। हम इस राहु, इस अंधकार को मिटाने का कार्य करते हैं। राहु क्या है? रात है। राहु क्या है? अंधकार है। राहु क्या है? हमारे जीवन का अभिशाप है। राहु क्या है? राहु हमारे जीवन के अंदर नेगेटिविटी है। राहु क्या है? राहु हमारे पास में चलने वाले गण, पिशाच, भूत, प्रेत ये हैं, तंत्र मंत्र ये हैं। तो हम इस दीपावली पर राहु के ऊपर अपनी फतेह पाते हैं। हम आपको कुछ तरीके, कुछ टोटके ऐसे बताते हैं जिससे आप अपने राहु को कंट्रोल कर सकें। राहु को कंट्रोल करने का सबसे अच्छा साधन होता है लाल मिर्च के दाने। बहुत अजीब लगेगा लेकिन ये हकीकत है। अमावस की रात्रि को अगर काले कपड़े के अंदर आप लाल मिर्च के 21 दाने बांधकर और राहु के जाप करके उसको अगर आप अपने प्रवेश द्वार पर टांग देते हैं तो आपके घर से अनवांटेड यानी कि बेमतलब की फिजूल खर्ची बंद हो जाती है। अगर आपकी कुंडली का बारहवां हाउस खराब है और आपकी कुंडली के बारहवें हाउस की वजह से आप कमाते तो बहुत हैं लेकिन आपका आपके ऊपर कंट्रोल नहीं है, आप खर्च भी बहुत करते हैं। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको महादीपावली की रात्रि को काले कपड़े के अंदर सात काली मिर्च, ग्यारह आपको लाल मिर्च के दाने, साथ में आपको एक कौड़ी और काली गुंजा बांधकर अपने घर के मुख्य द्वार के ऊपर लगा देना चाहिए। ऐसा करने से आपके बेवजह के खर्चे खत्म हो जाते हैं। आप चाहो तो आप ये पोटली बनाकर अपने पर्स में भी रख सकते हो ताकि आप जब भी खर्च करने जाओ तो आपका हाथ थोड़ा कंट्रोल्ड रहे। हमारे पास पैसे का आगमन तो है लेकिन मन में एक शांति नहीं है, स्टेबिलिटी नहीं है, भाग दौड़ सी जिंदगी लगी हुई है, और कमा लो और कमा लो, नहीं कमाएंगे तो ये रह जाएगा, ये नहीं तो ये रह जाएगा, घर खरीद लिया तो ये दिक्कतें आ जाएंगी, गाड़ी खरीद ली तो अब ये परेशानी आ जाएगी। अगर आप ये चाहते हैं कि आपके पास पैसा बरकत करे, पैसा बरकत करने का मतलब ये है कि हम दस रुपये लगाएं लेकिन वो दस रुपये हमारे पास किसी ना किसी ज़रिए से बारह रुपये बनकर वापस आ जाएं।
इसे बरकत कहते हैं। आपने पैसा ऐसी जगह पर लगाया जो पैसा आपको दूसरा पैसा खींचकर लाने का काम कर रहा, क्योंकि पैसा ही पैसे को खींचता है, ये पूरा हकीकत बात है। जिस तरह से लोहा चुंबक को खींचता है या चुंबक लोहे को खींचती है, उसी तरीके से लक्ष्मी ही लक्ष्मी को खींचती है, पैसा ही पैसे को खींचता है। तो अगर आप ये चाहते हैं कि आप 10 लगाएं और वही 10 आपके पास आ जाए, ना आए आपके पास 20, ना आए आपके पास 50, लेकिन जो लगा रहे हैं वो भी आपके पास रिटर्न आ जाए कुछ समय में, तो उसके लिए आपको क्या करना चाहिए? आपको महादीपावली के दिन एक आंवला लेना चाहिए। आंवले का दीपावली के साथ एक बहुत गहरा संबंध है, बहुत गहरा संबंध है और आंवले की विशेष पूजा की जाती है दीपावली पे। तो आपको एक आंवला लेना, हरा वाला आंवला, उसको लेकर आपको लाल कपड़े के अंदर रख लेना है। उसके ऊपर आपको सिंदूर लगाना है, कमल गट्टे के कुछ दाने रखने हैं, 5 गोमती चक्र आपको गंगा जल में डालकर शुद्ध कर कर और उसके बाद विष्णु सहस्त्र नाम से सिद्ध कर कर आपको उस कपड़े के ऊपर रख देने हैं। तत्पश्चात आपको थोड़ी सी पीली सरसों लेनी है और हल्दी की 2 गांठें लेनी है। रात्रि के समय जब आप अपने घर का पूजन कर लेंगे, उसके बाद में आपको महालक्ष्मी के सिद्ध मंत्र से, जो भी महालक्ष्मी का सिद्ध मंत्र है, उस सिद्ध मंत्र से आपको कम से कम 5 माला जाप करना है और उसके बाद इस पोटली को आपको कुछ देर बाहर यानी कि अपने घर के किसी खुले स्थान पर रख देना है और इसके चारों तरफ आपको एक नींबू घुमाना है। आपने बीच में रख दिया और उसके चारों तरफ आपने एक नींबू घुमा दिया। इस नींबू को घुमाने के बाद 4 फाड़ी में काट कर आप अपने घर के बाहर फेंक दीजिए, चाहे चौराहे पे फेंक दीजिए, चाहे आप किसी गंदी जगह पर डाल दीजिए। और ये जो पोटली है इसको उसी समय तुरंत उठाकर अपनी तिजोरी में स्थापित कर दीजिए। बहुत छोटा सा काम है, करके देखिएगा, आपकी जिंदगी सच में आश्चर्य रूप से बदल देगा। इतना अद्भुत प्रभाव आपको मिलेगा कि आप सोच भी नहीं सकते। तो चलिए, महा दीपावली पर यह कार्य करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मैं फिर आऊंगी कुछ नया, कुछ अलग, कुछ अद्भुत लेकर। तब तक के लिए मुस्कुराते रहिएगा, रिश्तों में मजबूती बना के रखिएगा, अपने साथी के साथ यूं जुड़े रहिएगा, प्यार देते रहिएगा, प्यार लेते रहिएगा, ख्याल रखिएगा अपना और उनका भी जिनसे आप प्यार करते हैं। तो चलती हूँ, फिर आऊंगी, तब तक के लिए जय श्री कृष्ण।
सारथी माँ त्रिशला ज्योतिष के क्षेत्र में विश्वविख्यात नाम है। ज्योतिष शास्त्र में पीएचडी माँ त्रिशला पिछले 22 वर्षों से ज्योतिष की सभी परंपरागत विधाओं के साथ-साथ अनेक दुर्लभ गुण विधाओं जैसे परछाई एवं नब्ज के अध्ययन से अपनी सटीक भविष्यवाणी और पूर्वानुमान के लिए विख्यात हैं। अपने उपायों द्वारा लाखों लोगों का जीवन संवार चुकी माँ त्रिशला लगातार 2016 से ज्योतिष विभूषण अवार्ड प्राप्त कर रही हैं। साल 2018 में उन्हें उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने ज्योतिष विभूषण अवार्ड से सम्मानित किया था और साल 2016 में उन्हें राजस्थान में best astrologer के अवार्ड से नवाजा जा चुका है।